नमस्कार, मैं हूं रवि वर्मा और आप मेरे साथ हैं डिजीज़ फ्री और हेल्दी लाइफस्टाइल के चैनल Golden Health पर। आपको याद होगा कि हमने पिछले अपने एक वीडियो में यह बताया था कि कैसे हमारे किचन में मौजूद 20 से 25 मसाले जो हैं उनमें बहुत अच्छे औषधीय गुण हैं और जिनके बारे में अगर हम जान जाएं तो बहुत सारी बीमारियों का हम घर बैठे ही इलाज कर सकते हैं, उनसे निजात पा सकते हैं। आज हम उसी सीरीज़ में एक और ऐसे मैजिक मसाले की बात कर रहे हैं जो हमारे किचन में अक्सर मौजूद होती है और जिसका नाम है दालचीनी या cinnamon. मोटे तौर पर दालचीनी दो प्रकार की होती है। जो दालचीनी हमारे साउथ इंडिया से आती है वह cinnamon केसिया होती है, जिसे दालचीनी जैसे एक पेड़ की छाल से प्राप्त किया जाता है और यही हमारे घरों में ज़्यादातर हम उपयोग भी करते हैं। जबकि जो असली दालचीनी होती है वह cinnamon वेरम होती है। तो cinnamon वेरम जो है उसका उत्पादन बहुत अधिक मात्रा में इंडोनेशिया, चाइना और श्रीलंका में होता है और यही असली दालचीनी होती है। तो जो cinnamon वेरम टाइप की दालचीनी होती है उसमें अद्भुत औषधीय गुण होते हैं और दालचीनी के इन औषधीय गुणों को न सिर्फ ayurveda ने पहचाना है बल्कि एलोपैथी वाले भी इसे स्वीकार करते हैं कि इस दालचीनी में जो कंपाउंड पाए जाते हैं, जो केमिकल पाए जाते हैं, वो हार्ट प्रॉब्लम्स के लिए, diabetes के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं, बहुत लाभदायक होते हैं। cinnamon में जो एंटीऑक्सीडेंट होता है वह ग्लूटाथाइन होता है। इसके अलावा इसमें सिनामल्डिहाइड और सिनामनिक एसिड जैसी चीज़ें भी होती हैं जो हमारे हार्ट हेल्थ के लिए, diabetes के लिए और यहाँ तक कि अस्थमा के लिए भी बहुत कारगर इलाज होती हैं। आइए अब जानते हैं कि ayurveda के महाज्ञाता हमारे ऋषि वाग्भट्ट जी इस दालचीनी के बारे में क्या कहते हैं। तो उन्होंने यह बताया है कि दालचीनी की जो तासीर होती है वह गर्म होती है, इसीलिए इसे गर्म मसालों की श्रेणी में रखा जाता है। जिन लोगों का डाइजेशन बहुत वीक होता है और उन्हें लगातार एसिडिटी की, ब्लोटिंग की, अपच की शिकायत रहती है, उनके लिए दालचीनी का सेवन बहुत फ़ायदेमंद रहता है, क्योंकि ये जठराग्नि यानी वाइटल फायर फॉर डाइजेशन को बढ़ा देता है और इससे अपच जैसी या पेट खराबी जैसी समस्याएं जो हैं वो तत्काल ठीक हो जाती हैं। जिन लोगों में लीवर से जुड़ी बीमारियां ज़्यादा होती हैं जैसे हेपेटाइटिस, फैटी लीवर, ऐसी चीज़ें लगातार आजकल पाई जाती हैं क्योंकि हमारा भोजन जो है वो तैलीय हो गया है और हम ज़्यादा जो है वो रेडीमेड भोजन करते हैं, यानी प्रोसेस्ड खाना खाते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए दालचीनी बहुत फ़ायदेमंद होती है। अगर दालचीनी का लगातार थोड़ी-थोड़ी मात्रा में इस्तेमाल ये लोग करते रहें तो फैटी लीवर की समस्याएं या हेपेटाइटिस जैसी समस्याएं जो हैं वो भी दूर हो जाती हैं। ayurveda के अनुसार जितने रोग वात और कफ प्रकृति के होते हैं उस पर दालचीनी अपना बहुत अच्छा असर दिखाती है। दालचीनी के सेवन से हमारा डब्ल्यू बी सी काउंट भी बढ़ता है, यानी हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो मजबूत होता है। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की जितनी बीमारियां होती हैं जिनमें अस्थमा भी शामिल है, इसके अलावा diabetes, पैरालिसिस और डिप्रेशन में भी जो हमारी दालचीनी है वो बहुत असर करती है। हार्ट की बीमारियां जिसमें ब्लड क्लॉटिंग भी एक चीज़ होती है जिससे हार्ट अटैक हो जाता है हमें, उसको भी दूर करने में दालचीनी का बहुत अच्छा प्रभाव होता है। इसके अलावा जो हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल है उसके लेवल को भी रेगुलेट करने का काम दालचीनी करती है। साथ-साथ जो कफ के रोग होते हैं जिसमें यूरिनरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शंस भी शामिल हैं, इसके अलावा मोटापा यानी ओबेसिटी भी शामिल है, उस पर भी दालचीनी अपना बहुत अच्छा असर दिखाती है, क्योंकि दालचीनी में जो कंपाउंड या केमिकल्स पाए जाते हैं वो फैट कटर होते हैं और यह शुगर के लेवल को भी अच्छी तरह से कंट्रोल में रखती है। जिन महिलाओं में गर्भाशय के कमज़ोर या ढीले होने की शिकायत रहती है उनके यूटेरस की मसल्स को भी जो है यह दालचीनी बहुत मजबूती देती है। इसके बहुत सारे प्रमाण भी पाए गए हैं। इसके अलावा जिन लोगों को जॉइंट पेन की समस्या रहती है उनके लिए भी दालचीनी बहुत लाभदायक है। अगर वह जैतून के तेल में थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर जो है वो मिला लें और उसे जोड़ों पर या दर्द वाली जगह पर लगाएं तो दालचीनी जो है वो ब्लड के सर्कुलेशन को इम्प्रूव करती है, जिससे दर्द कम हो जाता है। इसके साथ साथ एक बात और है कि अगर सिर दर्द के शिकार हों आप तो आप गर्म पानी में, हल्के गर्म पानी में, गुनगुने पानी में दालचीनी का पाउडर घोलकर अपने माथे पर अगर लगा लें, लेकिन मात्र दो से तीन मिनट के लिए, क्योंकि इसकी तासीर जो है वो गर्म होती है तो यहाँ पिंपल्स क्रिएट कर सकती है वो, इसलिए दो से तीन मिनट तक अगर इसका माथे पर आप लेप लगाएंगे तो आपका सिर दर्द ठीक हो जाएगा। इसी तरह जैतून के तेल में घोलकर जब आप जोड़ों के दर्द के लिए या शरीर के दर्द, दर्द के लिए दालचीनी का इस्तेमाल कर रहे हों तो उस वक्त भी इसे तीन से चार मिनट तक ही लगाना चाहिए, क्योंकि इसकी तासीर जो है वह गर्म होती है। जो डिप्रेशन के शिकार रहते हैं या जिनमें ओ सी डी यानी ऑब्स्ट्रक्टिव कंपल्सिव डिसऑर्डर की बीमारी होती है, उनके लिए भी दालचीनी का सेवन प्रतिदिन और दालचीनी का पाउडर मिला हुआ गर्म पानी से स्नान भी उन्हें बहुत ठीक करता है।
इसके अलावा जिन लोगों में मूड स्विंग की समस्याएं होती हैं उन्हें भी दालचीनी का इस्तेमाल कम मात्रा में लगातार करते रहना चाहिए और उन्हें बीच-बीच में दालचीनी का पाउडर की स्मेल भी लेनी चाहिए, यानी उसे लगातार सूंघना चाहिए। इससे मूड स्विंग नहीं होगा और मूड आपका एलिवेटेड रहेगा। आइए अब यह जान लेते हैं कि इस मैजिक मसाले दालचीनी का प्रयोग हमें कैसे करना है। तो इसके प्रयोग के कई तरीके हैं। एक तो आप इसे खाने के साथ उपयोग कर सकते हैं, थोड़ा सा पाउडर जो है अपनी चाय में डालकर उसका जायका बढ़ा सकते हैं और फ़ायदा ले सकते हैं। इसके अलावा हल्के गुनगुने पानी में थोड़ा सा दालचीनी पाउडर घोलकर उसका सीधे सेवन कर सकते हैं। आप दालचीनी के पाउडर मिले पानी से स्नान कर सकते हैं। इसके अलावा एक सबसे बड़ी चीज़ जो है वह यह है कि जो भी दालचीनी का पाउडर आप बनाएं वो अपने घर में बनाएं। जो रेडीमेड बाज़ार में दालचीनी का पाउडर मिलता है उसका उपयोग ना करें, तभी बेहतर होगा। ayurveda के अनुसार जिन लोगों में क्रॉनिक टाइप की बीमारियां हैं, यानी लगातार कई सालों से चली आ रही हैं, उन्हें जो ब्राउन गुड़ होता है, हमारा ऑर्गेनिक गुड़ होता है, उसके साथ दालचीनी के पाउडर को अच्छी तरह मिलाकर उसे लेने से बहुत लाभ, लाभ होता है। इसके अलावा अगर आपको अच्छी क्वालिटी का शहद मिल जाए, उसके साथ भी आप दालचीनी के पाउडर का, वाग्भट जी कहते हैं कि मर्दन करना चाहिए, यानी बहुत अच्छी तरह से उसको खरल करना चाहिए, मिला लेना चाहिए और उसके जो लेप बनेगा उसको आप चाटते हैं अगर चम्मच में लेकर, तो इससे बहुत सारी बीमारियों में बहुत अच्छा लाभ होता है। तो ये जो थी आज की हमारी चर्चा, वह मैजिक मसाले दालचीनी पर थी। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर का हक तो हमारा बनता ही है। Thanks for watching.